जालावार जिले के गंगधार थाना शेत्र के गंगधार कजबे में व्यापारी के उपर हुए हमले को लेकर गंगधार कजबे के व्यापारियों में रोश्व्याप्त है गंगधार पुलिस ने त्वरित कारिवाई करते हुए दोव्यक्ति को गंगधार कर लिया है हाला कि सुबह होते होते व्यापारी पर हुए हमले की बात चारों और फेल गई इसके बाद गंगधार व्यापारियों ने गंगधार कजबा पुनरूप से बंद रहा मामले की गंभिरता को देखते हुए वियाईसपी प्रेम कुमार एवं गंगधार बाबुलाल मेना मय जापते के गंगधार कजबे में अलट मोड पर रहे इसके बाद गंगधार कजबे के व्यापारी एवं हिंदू संगठनों ने एस जीम को जीला कलेक्टर के नाम ग्यापन सो पाव आरोपियों के खिलाब कड़ी कारिवाही करने की मांगी ताकि भविश्य में होने वाली ऐसी घटनाओं पर रोख लग कर पुनार व्रत्ती ना हो सकी हुआ और इन्होंने आके ने सली राड की दी मेरे तो में तो ब्रहुस हो गया और उसके बाद मेरे रुक्तर होस्मिया और वहां से फ्रार हो गया आपको कुछ दिर पहले पता होगा यहां पर आलेडी इसी चोराय पर पहले दंगा हो चुका है और असामजी तत्वों ने कि सिम्मेंट दीती और आज देखो आपके छे महीने बार में उसको पेशा मांगा वह भी सो सो रूपर करके देने की बाती तेकिन दे नहीं पाए और उपर दादागेरी करके और उन्होंने मेरे साथ यह से करा है और हम चाते हैं कि इसको जल्स अच्छे कारवाई होई क्योंक मेडिकल हुआ और मेडिकल में मेरे फिक्चर बताया गया है और भुद्ध रहेंकर पेन हो रहा है मैं बेटनी पा रहा हूं रात कुछ फूर रात बन नहीं नहीं हुआ सर अभीजो गंदार में कुछ से दुखावा सुनी ही व्यापारियां के उन्हों पूलीज में तो क्या माम लाएगा हूं को सावरिया हार्डवेर और अभीरा वैल्डिक इन दोनों दुखानों के व्यापारी वर्ग को आपस में लेंजेन को लेकर मारपीट की सूचना मिली तुरंत मौके पर पहुंचके गंगदार पुलिस ने कारवाई की उनको और एफ़ायर दर्ज की तुरंत और दो जन्हें जो मारपीट में सामिल थे उनको ग्रेपतार कर सुचना इस पुरू भी अपरा इस प्रकार की कोई घटना वहां सुनने में आ रही किसे इस प्रकार क प्रकार की घटना कोई हमारे संग्यार में इस तरह की आई नहीं है और किसी भी तरह की घटना होने पर आम तुरंत वहां बहुंचके जो भी कानूनी कारवाई होती है उसको करने का प्रयास तुरंत किया जाते है